मैं आपको एक ऐसी बात बताऊंगा, आप हिल जाएंगे। मैं भी कल एक बहुत बड़े जर्नलिस्ट के साथ था, जर्नलिस्ट मतलब न्यूज़ चैनल के बहुत टॉप एडिटर के साथ था। उन्होंने मुझसे बोला कि विवेक जी, हमने ऐसे ही हम करते रहते हैं कि भाई पिछले सौ दिन में मोदी जी के ऊपर कितनी हेडलाइन चली, राहुल गांधी पे कितनी चली, अखिलेश पे कितनी चली, एक एनालिसिस करते हैं। तो कहना एक दिन मैंने कहा यार सब पे करते हैं, Bollywood के भी तो एक एक घंटे के प्रोग्राम्स होते हैं, उसके भी तो हेडलाइंस और वो प्राइम टाइम में भी आता है।
हम्म।
जरा देखो Bollywood में किस किस की खबरें छपती हैं, आती हैं हमारे यहाँ, हमारी चैनल में बहुत बड़ा ग्रुप है चैनल्स का।
हम्म।
उन्होंने बताया कि सौ में से 98 दिन जो है karan johar की चर्चा हुई हेडलाइंस की, जबकि वो फिल्म एक्टर भी नहीं है, हीरो भी नहीं। उन्होंने क्या पार्टी की, कहानी की, क्या किया, कैसे किया। सेकंड नंबर पे कौन है, आप अंदाज लगाइए, आपसे पूछ रहा हूं, आपके हिसाब से कौन होगा जिसकी सबसे ज्यादा चली?
सलमान, <laughs> शाहरुख, <laughs> डायरेक्टर है क्या कोई?
नहीं, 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 एक्टर मैंने कहने को, हाँ,
एक्टर? <laughs> कहने को आप ही बता दो।
malaika arora और Arjun और उनका कुत्ता, मलाइका का कुत्ता, और हाँ, जो भी हो गया, हाँ।
अरे हाँ, उनका ब्रेकअप हो गया, उनका नहीं हुआ, जो भी है।
और तीसरे नंबर पे कौन था? उन्होंने मुझे तीन ही बताया, चौथा नहीं बताया।
आ, वो जिसकी karan johar के साथ लड़ाई हुई थी ना, वो यंग एक्टर है।
नहीं, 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 नहीं। तीसरे,
आ, द- तीसरे पे ये हो सकती है।
आप सर पकड़ के बैठ जाओगे अभी।
आ, नहीं नहीं नहीं, आ, दीपिका,
नहीं, नहीं,
अनुष्का।
नहीं। चलो एक गेम करते हैं, लो आपके दर्शकों को भी मजा आएगा, वो भी सोच रहे होंगे। चलो आप भी जो देख रहे हैं आप भी सोचिए, लिखिए कागज में नाम, झूठ मत बोलना, बताइए।
हाँ।
तीसरे नंबर पे भारत में जो मेन एक न्यूज चैनल्स का बहुत सबसे बड़ा कॉन्ग्लोमरेट है, उनके यहाँ तीसरे नंबर पे सबसे ज्यादा किस की news चली Bollywood से जुड़े हुए लोगों में? हम्म, आप अंदाज लगाइए, एक्टर से जुड़े हुए लोगों की बात कर रहा हूं मैं, जुड़े हुए लोगों की बात कर रहा हूं, मैंने ये नहीं बोला कि वो Bollywood में क्या कर। चलिए अब, अब टाइम बड़ा वेस्ट हो जाएगा, आप, आप, मैं, मुझे पता आप नहीं बता पाएंगे, मैं भी फेल हो गया था कल।
हम्म।
वो है आ, सैफ का बेटा तैमूर।
अरे यार, ये तो <laughs> दिस वाज इजी। <laughs> मेरे दिमाग में ही नहीं था वो तो।
क्यों नहीं था आपके दिमाग में?
हाँ।
क्योंकि कोई भी आदमी जिसको ईश्वर ने थोड़ी सी भी बुद्धि दी है, वो कहेगा Bollywood की news में वो लोग आने चाहिए जो Bollywood के actors, actresses, directors, music directors हैं।
हाँ, बिल्कुल। हम्म।
अब आप देखिए, करण जी फिल्म बनाते हैं, पर उनने तो पिछले कई सालों से कोई फिल्म डायरेक्ट नहीं की है, प्रोड्यूस जरूर की है, तो किसी और प्रोड्यूसर को आप क्यों नहीं देखते? सबसे ज्यादा तो टी सीरीज प्रोड्यूस करता है फिल्में, आप उनके प्रोड्यूसर को नहीं देखते।
हम्म।
जी स्टूडियो सबसे ज्यादा फिल्में करता है, उसके बाद आप जानते भी नहीं होंगे उसमें प्रोड्यूसर कौन है।
हम्म।
Correct? Yash Chopra Y R F सबसे ज्यादा फिल्में प्रोड्यूस करता है, आपने कभी आदि को देखा नहीं होगा,
हम्म, बिल्कुल।
राइट? पर आप सबसे ज्यादा करण को देखते हैं। malaika arora को क्यों देखते हैं आप? वो तो फिल्में भी नहीं करती।
हम्म।
बच्चे को क्यों देखते हैं आप? तो उन्होंने मुझे बताया क्योंकि अच्छा news वाले भी लेजी हैं, वो थोड़ी कहीं जाते हैं, उनको तो पीआर जो भेजता है वैसा का वैसे ही छाप देते हैं, कॉमा फुल स्टॉप भी नहीं बदलते।
छाप देते हैं। हम्म।
आप ये लिख दो आज की, अगर मैं बोलूं कि अरियांत को जो है नोबेल प्राइज मिलने वाला है तो वो छाप देंगे कल।
हम्म।
वर्ल्ड news की भी पता नहीं किसी ने news छपाई हो, मुझे पता नहीं।
हाँ हाँ, ऐसा ही होता। पीआर है मतलब सिस्टम।
पीआर का सिस्टम पूरा है, जिसके पास पैसा आप पीआर टेक ओवर कर लीजिए और आप 24 घंटे news में रहेंगे।
हम्म।
ये पूरा खेल है।